वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। वैसे तो गुरु गोबिंद सिंह जी के असंख्य भगत हुए हैं, पर उनके एक ऐसे भक्त हुए हैं जिनके आगे हमारा सिर श्रद्धा से झुक जाता है। ऐसा उन्होंने क्या किया कि जिस वजह से गुरु साहब जी ने भी उनको गले लगाया और हम भी उनके प्रति श्रद्धा से झुक जाते हैं। ये भगत हैं कन्हैया जी, जिनका जन्म पंजाब के एक धनी परिवार में हुआ था, परंतु फिर भी उन्होंने अपने जीवन में परिवार की संपत्ति से अलग रास्ता चुना और वो रास्ता था भक्ति का रास्ता। भाई कन्हैया जी ने अपने जीवन के कई वर्ष तक गुरु तेग बहादुर जी की सेवा की और कड़ी मेहनत की। फिर उन्होंने गुरु गोबिंद सिंह जी की सेवा करते हुए बहुत ही कठिन परिश्रम किया। बात उस समय की है जब पंजाब की भूमि पर आक्रमण हो रहा था और गुरु गोबिंद सिंह जी को एक बड़ी लड़ाई में आनंदपुर साहिब की रक्षा करनी थी। दुश्मनों ने आनंदपुर साहिब पर हमला किया और शहर की आपूर्ति काट दी, यानी जो रसद आती थी, भोजन इत्यादि, उसकी आपूर्ति यानी उसकी सप्लाई काट दी। जल्दी ही पानी और भोजन ढूंढना मुश्किल हो गया था और युद्ध में कई लोग कमजोर हो गए और घायल हो गए। भाई कन्हैया जी ने युद्ध के दौरान घायल लोगों को देखा और बड़े प्यार से सभी को पानी पिलाना शुरू कर दिया। मशक में पानी भरकर, मशक होती है जो चमड़े की बनी होती है, उसमें पानी भरकर उन्होंने दोनों सेनाओं के घायल लोगों को समान रूप से पानी दिया। यहां तक कि दुश्मनों को भी, जो शत्रु सेना थी उसके सैनिक भी जो घायल पड़े थे, मरने वाले हो रहे थे, प्यास से मर रहे थे, उनको भी उन्होंने पानी पिलाया। कुछ लोगों को उनकी ये बात समझ में नहीं आई कि कन्हैया जी ऐसा क्यों कर रहे हैं, शत्रु सेना के सैनिकों को पानी क्यों पिला रहे हैं। उन्होंने उनकी शिकायत गुरु गोबिंद सिंह जी से करते हुए कहा कि ये बहुत अच्छा है कि वह लोगों की सेवा करता है, लेकिन हमारे पास अपने लिए ही पर्याप्त पानी नहीं है, फिर इसका कोई मतलब नहीं है कि वह हमारा पानी दुश्मन को पिला रहा है, साथ ही वह उनमें से कुछ को ठीक भी कर रहा है। उन्होंने आगे ये भी कहा कि कुछ मरते हुए जो सैनिक हैं, जो प्यास से मर रहे होते हैं, उनको वो पानी पिला देते हैं तो वो ठीक हो जाते हैं और हमसे लड़ने के लिए वापस भी आ जाते हैं। इस तरह हमारे लिए वो मुसीबत खड़ी कर रहे हैं। गुरु गोबिंद सिंह जी ने सुना और बस इतना कहा कि कन्हैया को मेरे सामने लाओ। तो भाई कन्हैया को उनके पास तुरंत लाया गया। जब गुरु जी ने अपने प्रिय सिख की पवित्रता और भक्ति देखी, जिसने उनकी और उनके पिता की इतनी प्रेम से सेवा की थी, तो उन्होंने पूछा, क्या मैंने जो सुना है वह सच है?
क्या तुम दुश्मनों को भी पानी पिला रहे हो? भाई कन्हैया जी ने उत्तर दिया, ए मेरे प्यारे गुरुजी, हाँ जी, यह सच है। जब मैं इन घायल लोगों का चेहरा देखता हूँ तो मुझे केवल आप ही दिखाई देते हैं। मुझे ये दिखाई नहीं देता कि कौन शत्रु सेना का है, कौन हमारी सेना का है। मुझे तो उनकी सेवा करनी है, क्योंकि मुझे उन सब में केवल आप और वाहे गुरु ही दिखाई देते हैं। guru gobind singh ji उनकी बात सुनकर बहुत खुश हुए और मुस्कुराते हुए उन्होंने उन्हें गले लगा लिया और कहा, आप सही हैं और आपने आज वो करके दिखाया है जो मैं वास्तव में कहता हूँ। आपने वास्तव में गुरु के शब्दों को समझा है और उन्हें अपने जीवन में धारण किया है। गुरु जी ने तब अपने सभी खालसों को घोषणा की, भाई कन्हैया ने शिक्षाओं को सही ढंग से समझा है। मेरे प्यारे सिखों, आप इसी तरह सीखने की पूरी कोशिश करें। गुरबाणी जो पाठ सिखाती है वह अमूल्य है। तब गुरुजी ने भाई कन्हैया को कुछ जड़ी बूटियां दी और उनसे कहा, अब से इसे उन सभी के घावों पर लगाना जिन्हें इसकी आवश्यकता है। और भाई कन्हैया ने इस मरहम का उपयोग युद्ध के मैदान में सभी घायलों की प्रेम पूर्वक सेवा करने के लिए करना शुरू कर दिया। guru gobind singh ji ने फिर से पूरे समुदाय से बात की और उनसे कहा, साध संगत जी, भाई कन्हैया एक पवित्र आत्मा है, भगवान के प्यारे हैं। उन्होंने बिना इसकी परवाह किए कि वे कौन हैं और कहाँ हैं, सभी की सेवा की है। उन्होंने सहजता और दैवीय कृपा की एक उत्कृष्ट आध्यात्मिक स्थिति प्राप्त की है। आने वाले वर्षों में कई और लोग उनके उदाहरण का अनुसरण करेंगे और मानवता की सेवा करते रहेंगे और इस परंपरा को जीवित रखेंगे। गुरुओं की शिक्षाओं के बारे में अलग-अलग लोगों की अलग-अलग समझ थी और इसलिए जब गुरु जी ने यह कहा तो संगत को यह समझ में आने लगा कि भाई कन्हैया ने उस सत्य पर अमल किया है और जिया है जो उनमें से कई ने केवल शब्दों और ध्यान में सीखा था। उन्होंने सबसे चुनौतीपूर्ण समय में और ऐसे भयानक युद्ध के दौरान दूसरों में दिव्यता देखी और उन्हें एहसास हुआ कि वे वास्तव में धन्य हैं। हम सभी दूसरों में ईश्वर को देखने की स्थिति प्राप्त करें। हम सभी इस सत्य को जिएं और जहां भी जाएं और जो कुछ भी करें, भाई कन्हैया जी की तरह अपने कार्यों में इसका अभ्यास करें। वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह।